चतुर्मास की परिपूर्णता होने जा रही है। पांच पांच महीने निकल गए, किसी को गुरु का संग मिला, किसी को नहीं मिला, किसी ने धर्म आराधना करी, किसी ने नहीं करी, किसी ने तपस्या करके चतुर्मास को सफल बना दिया, कोई तपस्या भी शायद नहीं कर पाया। लेकिन सोचने वाली और समझने वाली बात यह है कि जब चतुर्मास परिपूर्ण हुआ है तब हमें यह जांचना चाहिए, देखना चाहिए कि यह चतुर्मास परिपूर्ण तो हुआ, लेकिन हमने पाया क्या, हमने प्राप्त क्या किया। चतुर्मास तो हर साल आते हैं, हर साल आते हैं और हर साल चले जाते हैं। और हम यदि हर चतुर्मास के पश्चात वैसे के वैसे ही रहे, हमारे जीवन में कोई बदलाव ना आया, हमारे जीवन में कोई परिवर्तन ना आया, हमारे जीवन में कोई धर्म आराधना का शुभारंभ नहीं हुआ, तो समझना ये चतुर्मास हमारा निरर्थक ऐसे ही बीत गया। चतुर्मास एक ऐसा अवसर है जहां हम खुद को बदल सकते हैं, हमारे जीवन को परिवर्तित कर सकते हैं, हमें अवसर मिलता है, हमें योग मिलता है। अन्य आठ महीनों में शायद हमें धर्म करने की, आराधना करने का अवसर शायद नहीं मिलता, और अवसर मिलता है तो मन भी शायद नहीं होता। आपको कोई ये कहे कि चतुर्मास परिपूर्ण होने के बाद आपको अट्ठाई की तपस्या करनी है, कोई तैयार होता है करने के लिए? आपको मासक श्रमण करना है, कोई तैयार होता है करने के लिए? आपको सोलह उपवास करने हैं, कोई तैयार होता है करने के लिए? क्योंकि हमारा माइंडसेट ही नहीं होता। लेकिन मासक श्रमण का धर हो, एक महीने बाद संवत्सरी का दिन आने वाला हो और तुम्हारे भीतर तप की ताकत और गुरु महाराज की अद्भुत प्रेरणा आपको मिले, तो मासक श्रमण का भी शुभारंभ आप कर सकते हो और मासक श्रमण की परिपूर्णता भी आपसे हो पाएगी, क्योंकि माइंडसेट है कि ये चतुर्मास के चार महीने आराधना के। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, समझना, कहता हूं चतुर्मास भले ही परिपूर्ण हो जाए, लेकिन दो सूत्र यदि आपके जीवन में याद रह गए तो ये चतुर्मास आपका सार्थक हो जाएगा। और यदि दो सूत्र आपके याद नहीं रहे जीवन में तो समझना हर चतुर्मास की तरह ये चतुर्मास भी हमारे जीवन का निकल जाएगा। शास्त्रकार भगवंतों ने दो सूत्र दिए, समझना। कहा कि पाप का प्रारंभ बड़ा आसान है, लेकिन पाप का अंत बड़ा मुश्किल है। समझना, बड़े गहरे सूत्र है। कहा कि पाप का प्रारंभ बड़ा आसान है, लेकिन पाप का अंत बड़ा कठिन है, बड़ा मुश्किल है। और धर्म का प्रारंभ बड़ा कठिन है और धर्म का अंत बड़ा आसान है।
पाप शुरू करने में कोई दिक्कत नहीं होती जीवन में। आपके जीवन में एक भी व्यसन नहीं है और आपको कोई मित्रों की संगत मिल गई और किसी ने आग्रह कर दिया, किसी ने जबरदस्ती कर ली, किसी ने आपको कहा कि नहीं मेरी कसम तुझे लेना ही पड़ेगा, आपका जीवन में व्यसन एक मिनट में शुरू हो जाएगा, उसमें कोई ज्यादा देरी नहीं लगती। आपको कोई खराब आदत नहीं है, लेकिन चार दिन गलत संगत में रहे आपके जीवन में खराब आदतें प्रवेश कर जाएगी, उसमें कोई ज्यादा देरी नहीं लगती। कहा कि चतुर्मास भले ही परिपूर्ण हो जाए, लेकिन दो सूत्रों को हमेशा याद रख लेना, तभी जाके ये चतुर्मास हमारा सार्थक हो सकेगा। चतुर्मास हमारा सार्थक कहा जाएगा। कहा कि पाप का प्रारंभ बड़ा आसान है, लेकिन अंत बड़ा कठिन है। आदमी शुरू में जब व्यसन करता है तो उसको लगता है कि ठीक है, थोड़े में क्या हो जाना है, थोड़े में क्या फर्क पड़ता है, थोड़े में क्या नुकसान होने वाला है। लेकिन जब वो व्यसन धीरे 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 आगे बढ़ता है, तब जाके उसको प्रतीत होता है कि अब इसका एंड नहीं हो सकता। संसार में ऐसे कितने लोग हैं जो जानते हैं कि कैंसर होता है, तंबाकू खाने से कैंसर जैसी व्याधि पीड़ा बीमारी होती है, आदमी पीड़ा से मरता है, आदमी पीड़ित होकर मरता है, परिवार खत्म हो जाता है, पैसे चले जाते हैं, लेकिन फिर भी वो व्यसन में ऐसा फंस जाता है कि उसका अंत नहीं कर पाता। ये चतुर्मास की फलश्रुति क्या हमारे जहन में दो सूत्र बैठ जाए तो समझना ये चतुर्मास हमारे लिए सार्थक हो गया। पाप का प्रारंभ बड़ा सरल है, पाप का अंत बड़ा कठिन है। आपने जीवन में पहली बार क्रोध किया, आपको लगा कि ठीक है, क्या फर्क पड़ता है, सामने वाला मेरी बात सुनता तो है, सामने वाला मेरी बात पे गौर तो करता है, सामने वाला मेरी बात पे ध्यान तो देता है। और जब वो धीरे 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 क्रोध की भावनाएं आपके जीवन में बढ़ती जाएगी, क्रोध आपके जहन को धीरे धीरे पकड़ता जाएगा और फिर होगा ऐसा कि क्रोध आपको जला देगा, लेकिन फिर भी आप क्रोध से छूट नहीं पाओगे। कितने लोग हैं जो गुरुओं के पास आते हैं और आकर के कहते हैं कि गुरुदेव बहुत गुस्सा आता है, क्या करें? होता है ना कई बार ऐसा। गुरु के पास जाके कहते गुरुदेव बहुत, वो जानते हैं कि क्रोध मुझे आता है लेकिन वहां से निकल नहीं पाते। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जीवन में सूत्र बराबर समझ लेना, चतुर्मास की परिपूर्णता चाहे हो जाए, लेकिन ये दो सूत्र हमारे दिमाग में बैठ गए तो निश्चित तौर पर ये चतुर्मास हमारा सार्थक हो गया। पाप का प्रारंभ कैसा है? आसान है, लेकिन पाप का अंत बड़ा कठिन है। और कहा कि धर्म का प्रारंभ बड़ा कठिन है। हम कई बार कहते हैं कि पुण्य की प्रवृत्ति को शुरू करना आसान है। आप मंदिर नहीं जाते, किसी ने कहा कि आप मंदिर जाना शुरू करो, आप शुरू कर पाओगे, लेकिन पाप में से निवृत्त होना, पाप की प्रवृत्तियों को बंद करना बड़ा कठिन है। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, जीवन में समझ लीजिएगा, धर्म का प्रारंभ बड़ा कठिन है। एक बेटे को एक बेटे को संस्कारित करते करते माता की पूरी जिंदगी निकल जाती है। बड़े आसान नियम है, झूठ नहीं बोलना, गलत नहीं करना, अनीति नहीं करनी, दुराचार नहीं करना, किसी का बुरा नहीं सोचना, किसी का बुरा नहीं करना, हर रोज मंदिर जाना, परमात्मा के दर्शन करने, परमात्मा की पूजा करनी, गुरुओं की सेवा करनी, दिन दुखियों को कुछ न कुछ अर्पण करना, ये सारी चीजें बड़ी आसान है, लेकिन सिखाते सिखाते एक माता की जिंदगी गुजर जाती है अपने बेटे को तैयार करते करते, क्योंकि धर्म का प्रारंभ बड़ा कठिन है। धर्म के क्षेत्र में आपको कुछ भी शुरू करना होगा तो बड़ी कठिनाई होगी, लेकिन धर्म का अंत बड़ा सरल है, बड़ी आसानी से वो चीजें बंद हो जाती है। आपने शायद जीवन में पूजा करना शुरू करी हो, गुरु महाराज ने बहुत कहा, माता पिता ने बहुत कहा, घर वालों ने बहुत कहा, परिवारजनों ने बहुत कहा, आपने पूजा करना शुरू करी, लेकिन एक निमित्त ऐसा आएगा और फिर वो जो पूजा रुकेगी तो रुकेगी, ऐसी रुकेगी कि वापिस वो शुरू ही नहीं हो पाएगी। बहुत जल्दी हम इतने अजागरक हैं कि बहुत जल्दी धर्म का अंत हो जाता है। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये चतुर्मास के चार महीने यदि आपको सार्थक बनाने हैं तो समझ लेना, जीवन में एक ऐसा छोटा सा धर्म शुभारंभ कर लेना, एक ऐसे छोटे से धर्म की शुरुआत कर लेना जो आपके जीवन को बदलता रहे, क्योंकि बिना नियम धर्म की आराधना नहीं हो पाएगी। मन को पसंद नहीं है, मन ये कहता है कि मुझे नीति नहीं चाहिए, मुझे नियम नहीं चाहिए, मुझे नियंत्रण नहीं चाहिए, लेकिन बिना, बिना नियंत्रण और बिना नियम धर्म की आराधना नहीं हो पाएगी। आप नहीं कर पाओगे। आप खाली अपने जीवन में अनुभव करना, मैं कहता हूं इसलिए नहीं। आपने गुरु महाराज से किसी से भी सौगन ली कि मुझे एक महीना परमात्मा की पूजा करनी है, और फिर आपके तीस दिन कैसे निकलते हैं, और मात्र आपने मन से तय किया कि मुझे एक महीना परमात्मा की पूजा करनी है, आपके महीने में से दस दिन भी पूजा नहीं होगी। मन कहता है कि मुझे नियम नहीं चाहिए, लेकिन धर्म कहता है कि बिना नियम मन टिकेगा ही नहीं। और इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जीवन में दो सूत्र याद रख लेना कि धर्म का प्रारंभ कठिन है और वो धर्म आसानी से बंद न हो जाए, तभी हमारे ये चतुर्मास सफल होते रहेंगे। हर चतुर्मास में हमें अपग्रेड होना है, हर चतुर्मास में हमें आगे बढ़ना है, हम तो वहीं के वहीं हैं। जीवन के कितने चतुर्मास निकल गए, फिर भी कहाँ तो वहां के वहां। और इसीलिए शास्त्रकार भगवान कहते हैं कि जीवन में समझिएगा, ध्यान रखिएगा, जीवन में जागिएगा। ये चतुर्मास तो परिपूर्ण हो गया, लेकिन ये दो सूत्र दिमाग में बिठा करके रख लीजिएगा कि जीवन में पापों का आरंभ बड़ा आसान है, लेकिन पापों का अंत बड़ा कठिन है, और धर्म का प्रारंभ बड़ा कठिन है, लेकिन धर्म का अंत बड़ा आसान है। और ये चतुर्मास में हमने शुरू की हुई एक भी धर्म की आराधना को हम जीवन भर के लिए टिका पाए तो समझना कि हमारा चतुर्मास सार्थक हो गया।
प्रेम भक्ति, आराधना, प्रवचन के अद्भुत संगम से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें GuruPrem Mission की यूट्यूब चैनल को और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।